नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Rajasthan NURSING OFFICER की वैकेंसी की दो नई अपडेट को लेके। पहली अपडेट में आपको बताएँगे कि कितने टोटल एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे भरे गए थे, और दूसरा अपडेट साथियों ये है कि जिन कैंडिडेट ने एप्लीकेशन फॉर्म भरा है और उसमें कोई मिस्टेक हो गई है, कोई गलती हो गई है, कोई त्रुटि हो गई है, तो उसमें कब तक आप एडिटिंग कर सकते हैं, मतलब आप कब तक उसमें अपनी हुई गलतियों को सही कर सकते हैं। तो दोनों अपडेट इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो को शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ज़्यादा अपडेट पाने के लिए। तो सबसे पहले आपको बता दें कि फार्मासिस्ट और NURSING OFFICER की वैकेंसी के लिए यहाँ पर जो टोटल कैंडिडेट हैं उसमें कहीं ना कहीं कमी और बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो सबसे पहले अपन साथियों NURSING OFFICER को लेकर डिस्कस करने वाले हैं। NURSING OFFICER में साथियों जब ये पहले वैकेंसी आई थी तब यहाँ पर 74,000 एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट किए गए थे, लेकिन साथियों जब ये दोबारा एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हुए थे, जो पहली वैकेंसी कैंसिल हो गई थी, उसके बाद साथियों 74 से बढ़कर 82,150 के समथिंग ये पहुँच गए हैं। तो टोटल जो एप्लीकेशन फॉर्म आए हैं साथियों वो 82,150 आए हैं NURSING OFFICERS के लिए। यहीं साथियों अगर डिस्कस करें तो फार्मासिस्ट भर्ती के लिए आवेदन करने वालों की संख्या साथियों केवल और केवल 17,000 ही रह गई है। जो पहले वैकेंसी आई थी उसमें 24,000 कैंडिडेट ने यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरा था। अब देखिए साथियों यहाँ पर एक नई अपडेट ये भी है कि यदि आप एमएससी करना चाहते हैं तो उसके लिए ऑनलाइन जो एप्लीकेशन फॉर्म वो जल्दी स्टार्ट होने वाले हैं, और नया यहाँ पर जो कोर्स है वो भी यहाँ पर इंक्लूड किया गया है NURSING के लिए, पैरामेडिकल के लिए, उसका अपडेट हम आपको अलग से वीडियो में देने वाले हैं। चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं कि आप अपने फॉर्म में एडिटिंग कब तक कर सकते हैं। तो साथियों ये नोटिफिकेशन है वो शिफू के द्वारा जारी किया गया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि NURSING OFFICER की जो भर्ती है उसमें अपनी किसी भी गलती को सही करने का है ये लास्ट मौका आपको दिया जा रहा है। इसके बाद साथियों आपको कोई भी मौका यहाँ पे नहीं दिया जाएगा। तो चलिए साथियों देख लेते हैं कि आप फॉर्म कब तक फिल कर सकते हैं अपना, अगर कोई गलती हो गई है तो। लेकिन साथियों यहाँ पर एक बात हम क्लियर कर देना चाहते हैं कि नया एप्लीकेशन फॉर्म आप नहीं भर सकते हैं। जो पहली बार कैंडिडेट अप्लाई करने का सोच रहे हैं, जिन्होंने पहले अप्लाई नहीं किया है, उनके लिए अभी कोई मौका नहीं है। अभी केवल आप अपने फॉर्म में जो गलती हुई है उसको सही कर सकते हैं। देखिए साथियों यहाँ पर आपको जो टाइम बाउंड किया गया है वो एक बार आप देख लीजिए। तो सेवनटीन्थ ऑफ जून, मतलब आप 17 जून से लेके और 21 जून 2023 तक अपने एप्लीकेशन फॉर्म में कोई भी गलती उसको सही कर सकते हैं। हालाँकि जो कैंडिडेट थे, ऐसे कैंडिडेट जो ओबीसी से, एसटी, एससी से या ईडब्ल्यूएस से आते हैं और उन्होंने उस टाइम अगर सर्टिफिकेट अपना कोई प्रमाण पत्र या शपथ पत्र प्रस्तुत नहीं किया था तो वो आप अब प्रस्तुत कर सकते हैं, ऐसा इन्होंने यहाँ पे साफ मेंशन किया हुआ है। तो साथियों ये दो अपडेट आपके लिए थी, दोनों ही अपडेट हमने आपको बता दी हैं। वीडियो को शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका धन्यवाद।